Hello guys, I hope you are doing well, fit and fine. Okay, so चलिए आज का वीडियो शुरू करते हैं। ठीक है बच्चों, तो जितने भी बच्चे हो जो कि बीटेक कर रहे हो, एमटेक कर रहे हो, ओके, या फिर पीएचडी भी कोई कर रहा है, तो जो Indian Institute of Space Science and Technology है और Indian Research Institute of Technology यानी कि इसरो है, ओके, सो उसके जो एप्लीकेशन फॉर्म है internship के वो अभी स्टार्ट हो चुके हैं, तो आप जो है उसमें अप्लाई कर सकते हैं। जी हाँ, बिल्कुल आप उसमें अप्लाई कर सकते हैं। ओके, सो उसके यार बहुत सारे इंस्टीट्यूट है, इसरो एक ही नहीं है, उसके at least thirty one centre है अपने इसरो के। ठीक है, isro india जो है उसके अभी तक थर्टी वन सेंटर है। थर्टी वन को अगर मैं हिंदी में बोलूँ तो I think इकतीस ऐसे कुछ होगी। जैसे कि जैसे बेंगलोर के अंदर है, अहमदाबाद में है, गुजरात में है, जस्ट लाइक बेंगल क्या बोलते हैं उत्तराखंड में है, चंडीगढ़ में एस सी एल है, राजस्थान में दो है, जोधपुर और उदयपुर के अंदर। ओके, और भी बहुत सारे स्टेट के अंदर उसके जो है सेंटर्स है। तो चलिए देख लेते हैं इसरो की Official Website पर इसके रिगार्डिंग इंफॉर्मेशन। ठीक है स्टूडेंट्स, सो बच्चा जो ये internship प्रोवाइड हो रही है Indian Institute of Space Science and Technology यानी कि I I S T, Indian Institute of Remote Sensing यानी कि आई I R S, और जो है ये देख सकते हो नेशनल एटॉमिक रिसर्च लेबोरेटरीज, और ISRO satellite centre, space application centre Ahmedabad, physical research laboratory यानी कि P R L, semiconductor research laboratory जो कि चंडीगढ़ के अंदर है, national remote sensing centre Hyderabad, Vikram Sarabhai space centre Thiruvananthapuram. Okay, so ये इतने सारे दे रखे हैं आपके सामने। आप जैसे कि अगर मैं इस पे क्लिक करता हूँ जो भी चंडीगढ़ एस सी एल है, सो देख सकते हो। सो स्टूडेंट्स यहाँ पे दिया गया है कि जो भी स्टूडेंट्स इस कोर्स को, जो भी ये कोर्स दिया गया है उसको प्रेफर कर रहा है, सो वो जो है अप्लाई कर सकता है। आपको एक भी पैसा पे नहीं करना। अगर आप सेलेक्ट हो जाते हो तो उसके बाद में जो है आपको एटलीस्ट सौ रुपये देने हैं जो कि आइडेंटिटी कार्ड के, जो भी अगर आप सेलेक्ट हो जाते हो तो उसके बाद देना है, पहले एक भी पैसा नहीं देना है। और इसकी लास्ट डेट जो है वो है इकतीस मार्च अभी। ओके, अभी एटलीस्ट फरवरी स्टार्ट हो गया है और अभी इकतीस मार्च तक आप जो है अपनी एप्लीकेशन सबमिट कर सकते हो। अब आपको आगे क्या करना है वो भी देख लेते हैं।
सो, बच्चा पार्टी, आपने देखा कि जस्ट एप्लीकेशन तो आ चुका है, अब इसका कोई वहाँ पे लिंक नहीं दिया गया है एप्लीकेशन का, और आप अप्लाई कैसे कर सकते हो और कौन कौन एलिजिबल है और कितने मार्क्स चाहिए इसके बारे में भी हम चर्चा कर लेते हैं। ठीक है यार, ऑल ओवर इंडिया से बच्चे अप्लाई करते हैं, प्राइवेट वाले एलिजिबल नहीं है, इसका यह कहना है, सिर्फ और सिर्फ गवर्नमेंट रिकॉग्नाइज इंस्टीट्यूट्स वाले ही अप्लाई कर सकते हैं। ओके ठीक है, और अब बात कर लेते हैं मार्क्स की। तो एटलीस्ट जिन बच्चों के नाइन सी जी पी ए हैं सो उनके कुछ कुछ चांसेस है यार, यहाँ पे हजारों के अंदर एप्लीकेशन आते हैं, सभी को पता है, तो वैसे तो हो पाना बहुत मुश्किल होता है। ठीक है, अगर आपके एट पॉइंट फाइव या फिर अगर नाइन सी जी पी है तो पूरे पूरे फुल फुल चांसेस बनते हैं। ओके, और हमारे जैसे बेचारे के पाँच छः भी नहीं आ रही है ना, उनका कुछ नहीं हो सकता। ठीक है, तो वो तो बिल्कुल अप्लाई करे ही ना। अब करते हैं मुद्दे की बात। जिन बच्चों के एटलीस्ट नाइन सी जी पी ए या फिर eight point five C G P A है वो बच्चे अप्लाई कर सकते हैं। ओके, और एटलीस्ट इसका अप्लाई करने के लिए क्या करना पड़ेगा, अप्लाई करने के लिए आपको सबसे पहले तो अपने यूनिवर्सिटी एच ओ डी को एक जो है सर्टिफिकेट मोहर के साथ लिखवाना पड़ेगा कि हम जो भी रिसर्च करेंगे वो उसको जो है यूनिवर्सिटी उसके ऊपर वर्क नहीं कर सकेगा, या फिर उसको कुछ भी उसके ऊपर रजिस्टर्ड वगैरह वगैरह कुछ भी नहीं, रिसर्च वगैरह या फिर जो प्रिडिक्शन होता है या फिर उसको पेटेंट वगैरह होता है उस पर ऐसा कुछ भी नहीं किया जा सकता यूनिवर्सिटी के द्वारा जो भी बच्चा वहाँ पे रिसर्च करता है। फर्स्ट तो ये कंडीशन होती है इसरो के जितने भी इंस्टीट्यूट है, फर्स्ट ऑफ ऑल ध्यान रहे। ओके, then second ये है कि आपको जो भी आपका हेड ऑफ डिपार्टमेंट है उसको जान उसके उसको मतलब आपके हेड ऑफ डिपार्टमेंट या फिर आपके प्रिंसिपल या फिर आपके जो भी मैनेजिंग डायरेक्टर वगैरह जो भी होते हैं इंस्टीट्यूट के अंदर, आपको उनको बोलना है अपने जो भी डॉक्यूमेंट्स है वो सबमिट करने हैं उनके पास, और वो उसके अंदर जो इंक्लूड करेंगे कि आप उनके स्टूडेंट हो, आपका ये आइडेंटिटी कार्ड है, आप उनके पास पढ़ रहे हो, कब से पढ़ रहे हो, अभी कौन से सेमेस्टर के अंदर हो, जो भी आपका सारा का सारा रिज्यूमे है वो आपको अपने जो भी हेड ऑफ डिपार्टमेंट है या फिर मैनेजिंग डायरेक्टर है या फिर आपके प्रिंसिपल है उनको दे देना है। और जो भी उनकी ईमेल आईडी दी गई है जितने भी स्पेस सेंटर्स है उनको जो है आपका हेड ऑफ डिपार्टमेंट आपका रिज्यूमे ईमेल करेगा। ओके, सो अगर आप अगर सेलेक्ट होते हो तो वो रिस्पॉन्स करेंगे, अगर आप सेलेक्ट नहीं होते हो तो उनकी तरफ से कोई रिप्लाई नहीं आएगा। ओके, और जो भी आपकी रिसर्च जो भी आपका अपॉर्चुनिटी प्रोग्राम है वो एटलीस्ट अभी अगर आप तीस मार्च तक सबमिट कर देते हो, अगर आप सेलेक्ट होते हो तो I think जून जुलाई में आपका स्टार्ट हो जाएगा internship प्रोग्राम, ठीक है। तो I hope आपको वीडियो पसंद आया होगा। सो आपने घंटा घंटे का काम तो कर दिया होगा, ठीक है। और वो लाइक वाला बटन भी वेट कर रहा है तो उसको भी दबा दिया करो, ठीक है। अच्छा लगता है थोड़ा, वैसे उससे कोई पैसा नहीं मिलता मुझे, तो अच्छा लगे तो दबा दियो, ठीक है, कोई फर्क नहीं पड़ता वैसे। ओके, सो I hope आपको समझ में आ गया होगा। ये मैंने एक इंस्टीट्यूट के लिए बताया था, ऐसे I think तीस इंस्टीट्यूट है। अब आपको इसकी लिस्ट कैसे मालूम पड़ेगी, इसके लिए मैंने ऑलरेडी एक वीडियो बनाया है, उसका लिंक मैं वीडियो के डिस्क्रिप्शन में दे दूंगा, आप उसको चेकआउट कर लीजिएगा। Okay, thank you, thank you so much. और जिन बच्चों के बहुत अच्छे मार्क्स हैं और वो किसी प्रोजेक्ट वगैरह पर वर्क कर रहे हैं, वो भी आप अटैच कर सकते हैं, उनको बता सकते हैं, ठीक है। सारा का सारा जो भी आइडेंटिफाई होता है वो ईमेल के जरिए किया जाता है कि किस बच्चे को लेना है, किस बच्चे को नहीं लेना, और मार्क्स भी बहुत मैटर करता है, ठीक है। Thank you, thank you so much, bye, take care.